Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मैं रेनू आज आप लोगों को बताऊंगी LIVING THINGS और NON LIVING THINGS के बारे में, जो कि क्लास वन में पढ़ाया जाता है। तो आइए देखते हैं। Living things, living things means सजीव। सजीव कहने का मतलब होता है जिसमें जान हो, उसे हम क्या कहते हैं? सजीव कहते हैं। और LIVING THINGS, इसको इंग्लिश में हम क्या कहते हैं? LIVING THINGS. तो LIVING THINGS में क्या-क्या ज़रूरी होता है उसे हम देखते हैं। क्या-क्या किसी चीज़ में हमें क्या-क्या दिखाई दे तो हम उसे LIVING THINGS कह सकते हैं। जैसे फूड, एयर एंड वाटर। अगर किसी चीज़ में हमें फूड, एयर एंड वाटर दिखाई देता है, दिखाई देने का मतलब है उसके लिए ज़रूरी होता है। जैसे मैन क्या है? मैन एक LIVING THINGS है, एक सजीव है। तो मैन के लिए क्या ज़रूरी है? फूड भी ज़रूरी है, एयर भी ज़रूरी है, वाटर भी ज़रूरी है। तो उसे हम क्या कहेंगे? LIVING THINGS कहेंगे। They can move, feel, grow and reproduce. Move means एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना। फील मीन्स फील करना। यदि, अ, हमें कोई मार रहा है तो हम उस चीज़ को क्या करेंगे? फील करते हैं, हमें चोट आती है। ग्रो करेंगे, हम छोटे से बड़े होते हैं तो हम क्या करते हैं? करते हैं ग्रो करते हैं। रिप्रोड्यूस मतलब अपने जैसे को जन्म देना। तो कहने का मतलब ये सारी चीज़ें जिस, अ, वस्तु में हमें दिखाई दे उसे हम LIVING THINGS कह सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ट्री। ट्री क्या है? एक LIVING THINGS है। क्यों है? ट्री के लिए क्या ज़रूरी है? फूड ज़रूरी है, एयर ज़रूरी है एंड वाटर ज़रूरी है। ये तीनों चीज़ें एक ज़रूरी होती हैं LIVING THINGS के लिए। अगर ये तीनों चीज़ें ना हो तो उसे हम LIVING THINGS नहीं कह सकते हैं। तो food, air and water tree के लिए क्या है? ज़रूरी है। तो ट्री क्या, क्या हो गया? एक LIVING THINGS हो गया। अब ये क्या करता है? मूव, मूव करता है? नहीं करता। ट्री कभी भी एक स्थान से दूसरे स्थान तक नहीं जाते, फील भी नहीं करते। अगर ट्री को हम काटते हैं तो क्या ये रोते हैं? नहीं रोते। तो ट्री करते हैं, फील भी नहीं करते। ग्रो, ट्री क्या करते हैं? ग्रो करते हैं, यानी कि ये बढ़ते हैं, पेड़ बढ़ते हैं, छोटे से बड़े होते हैं। तो ट्री क्या करते हैं? ग्रो करते हैं और रिप्रोड्यूस करते हैं, मतलब अपने जैसे को, आ, का जन्म देते हैं, अपने जैसे को जन्म देते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं। मैन, मैन क्या है? एक LIVING THINGS है। एनिमल, एनिमल में भी सारे कंडीशन देखिए सेम टू सेम है। इनके लिए फूड ज़रूरी है, एयर ज़रूरी है, वाटर ज़रूरी है। ये मूव करते हैं, फील करते हैं, ग्रो करते हैं एंड रिप्रोड्यूस करते हैं। बर्ड भी वही है।
तो कहने का मतलब है LIVING THINGS उसे कहते हैं जिसके लिए फूड, एयर एंड वाटर, खाना, पानी, हवा, ये तीनों चीज़ें ज़रूरी होती हैं, उन्हें हम LIVING THINGS कहते हैं, यानी कि सजीव कहते हैं। और वो क्या-क्या कर सकते हैं? वो मूव कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, ग्रो करते हैं। LIVING THINGS क्या करते हैं? ग्रो करते हैं और रिप्रोड्यूस करते हैं। तो ये हो गया LIVING THINGS. अब आइए देखते हैं non living things. Non living things क्या है? तो न किसी भी चीज़ को जानने के लिए कि वो LIVING THINGS है या नहीं है, उसमें क्या ज़रूरी है? तो उसमें ज़रूरी है फूड, एयर और वाटर। अगर ये तीनों चीज़ें जिसमें पाई जाएगी उसे हम LIVING THINGS कहेंगे, जिसमें नहीं पाई जाएगी उसे हम NON LIVING THINGS कहेंगे। देखिए, living things do not need food, air और वाटर। जो NON LIVING THINGS होगा उसके लिए फूड, एयर और वाटर की ज़रूरत नहीं है। They can not move, grow, feel और रिड्यूस। कहने का मतलब है कि लिविंग थिंग, थिंग्स जो है उसका जस्ट उल्टा होगा non living things. Non living things को हम हिंदी में कहते हैं निर्जीव। निर्जीव, निर्जीव कहने का मतलब जिसमें जान ना हो, निर्जीव बिना जान का हो, उसे हम क्या कहते हैं? NON LIVING THINGS कहते हैं। और उसके लिए जो ज़रूरी चीज़ें हैं फूड, एयर और वाटर, LIVING THINGS में ये ज़रूरी चीज़ें हैं, लेकिन NON LIVING THINGS में ये ज़रूरी नहीं है। और ना ये मूव कर सकते हैं, ना ग्रो कर सकते हैं, ना फील कर सकते हैं, ना रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। For example book, copy, door, car, etc. कहने का मतलब है कि जो चीज़ें एक स्थान से दूसरे स्थान तक नहीं जा सकती हैं, जो ग्रो नहीं करती, जो फील नहीं करते, जो रिप्रोड्यूस नहीं करते, वो क्या है? NON LIVING THINGS है। अब आइए देखते हैं हम नेचुरल NON LIVING THINGS. एक और बात, NON LIVING THINGS क्या है? NON LIVING THINGS ये मैन मेड है। मैन मेड कहने का मतलब इसे हमने बनाया है, ये मानव द्वारा बनाया गया है। जैसे बुक है, बुक को किसने बनाया है? हमने बनाया है। कॉपी है, कॉपी को हमने बनाया है। डोर को भी हमने बनाया है। तो कहने का मतलब है कि जो NON LIVING THINGS है ये मैन मेड है, इसे मानव ने बनाया है, तो इसे हम man made NON LIVING THINGS भी कह सकते हैं।
अब जैसे ये तो हो गई LIVING THINGS और NON LIVING THINGS की बात। अब अगर किसी ने ये क्वेश्चन कर दिया हमसे कि नदी क्या है, रिवर क्या है, रिवर LIVING THINGS है और NON LIVING THINGS है, ये क्या है? तो रिवर देखिए, ये क्या, रिवर तो मूव भी करती है, ये एक स्थान से दूसरे स्थान भी जा रही है, आ, ये ग्रो भी हो जाता है, कभी-कभी देखते हैं, आ, इसका पानी क्या हो जाता है, रिवर का, आ, वाटर बढ़ जाता है। तो लेकिन ये क्या करती है, ये फील नहीं करती, लेकिन मूव तो करती है। तो इसे हम क्या कहेंगे? तो देखिए ये हो जाता है नेचुरल NON LIVING THINGS, जिसे हमने नहीं बनाया, जिसे किसने बनाया है? नेचुरल ने बनाया है, प्रकृति ने इसे बनाया है। NON LIVING THINGS क्या है? NON LIVING THINGS जिसे हमने बनाया, मानव द्वारा बनाया गया, वो है NON LIVING THINGS। और नेचुरल NON LIVING THINGS वो है जिसे हमने नहीं बनाया, उसे नेचुरल ने बनाया। जैसे वाटर, वाटर क्या है? वाटर को हमने नहीं बनाया है, ये नेचुरली है। वुड, सोल, जो रेत है, रेत क्या है? रेत भी एक नेचुरल NON LIVING THINGS है। रॉक्स, रॉक्स भी क्या है? नेचुरल NON LIVING THINGS है। तो इसे हम ना LIVING THINGS कहेंगे ना NON LIVING THINGS कहेंगे, इसे हम कहेंगे नेचुरल NON LIVING THINGS, जिसे प्रकृति ने बनाया है, जिसे मानव ने नहीं बनाया है। ठीक है, आ गई बात समझ में? तो अब देखिए, अब, अब सब कुछ क्लियर है। LIVING THINGS मीन्स क्या? सजीव, जिसमें जान हो उसे हम क्या कहेंगे? सजीव, यानी कि LIVING THINGS। LIVING THINGS के लिए क्या ज़रूरी है? फूड, एयर एंड वाटर। अगर ये तीनों चीज़ें किसी चीज़ में हमें देखने को मिलती है तो वो क्या है? LIVING THINGS है। और NON LIVING THINGS के लिए जस्ट इसका उल्टा हो जाएगा, उसे फूड, एयर और वाटर की ज़रूरत नहीं है, वो हो गया NON LIVING THINGS। कहने का मतलब निर्जीव, जिसमें जान ना हो उसे हम निर्जीव कहते हैं, NON LIVING THINGS कहते हैं। और natural non, NON LIVING THINGS कहने का मतलब है जो नेचुरल है, जिसे हमने नहीं बनाया है, हमने नहीं बनाया है वो क्या हो गया? नेचुरल NON LIVING THINGS हो गया। जैसे water, wood, soil, rocks, ETC, ये सब क्या है? नेचुरल है। और बुक, कॉपी, पेंसिल, ये सब क्या है? मैनमेड है। तो ये NON LIVING THINGS जो होते हैं ये मैनमेड ही होते हैं। और जो नेचुरली NON LIVING THINGS है उसको हम नेचुरल NON LIVING THINGS कह सकते हैं। मत-, यानी कि प्रकृति, जो हमें प्रकृति से प्राप्त हुआ है उसे हम नेचुरल NON LIVING THINGS कहते हैं।
तो ये हो गया आज हमारा LIVING THINGS और NON LIVING THINGS कंप्लीट हो गया, जो कि क्लास वन के बच्चों को पढ़ाया जाता है। आप इसे अगर अच्छे से समझ पाएँ तो आप ज़रूर अपना कमेंट कमेंट बॉक्स में लिखें। अगर इसमें मैं कुछ और इम्प्रूव कर सकूं तो आप वो भी अपने कमेंट में बताएं। अगर अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगता है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। Thank you.